आईए आज के इस वीडियो में अंग्रेजी के शब्द happiest का हिंदी में क्या आर्थ होता है या सीख लेते हैं सबसे पहले यह जान लिजिए कि happiest एक तुलनात्मक शब्द है अर्थात happiest शब्द, happy शब्द का एक तुलनात्मक रूप है इस बात का अर्थ यह होता है कि यदि आप प्रसंद होते हैं तो आप happy होते हैं परन्तु यदि आप सबसे अधिक प्रसंद होते हैं अर्थात आप इतने प्रसंद होते हैं कि इससे अधिक प्रसंद तो आप हो ही नहीं सकते तब आप happiest होते हैं Happiest का हिंदी में आर्थ होता है सबसे अधिक सुखी, एवं सबसे अधिक प्रसन्न, एवं सबसे अधिक हर्षित, एवं सबसे अधिक मुदित, एवं सबसे अधिक उल्लास पूर्ण, एवं सबसे अधिक आनंद पूर्ण. आईए अब यह जान लेते हैं कि happiest शब्द का वाक्यों में किस प्रकारुपयोग होता है पहला उधारण वाक्य है Today is the happiest day of my life एवम इस वाक्य का हिंदी में आर्थ है कि आज का दिन मेरे जीवन का सबसे अधिक सुखी दिन है एक और उधारण वाक्य यदी मैं आपसे कहूं कि I am the happiest when I am teaching spoken English इस वाक्य का हिंदी में अर्थ होगा कि मैं सबसे अधिक प्रसन अथवा मैं सबसे अधिक हर्शित तब होता हूं जब मैं spoken English सिखाता हूं अब आपकी बारी है आप मुझे comment section में यहाँ बताईए कि आप भी happiest अर्थात सबसे अधिक प्रसन अथवा सबसे अधिक सुखी कब होते हैं यहाँ पर मेरा यह वीडियो समाप्त होता है मेरा आपसे आगरह है इस वीडियो को लाइक करिए अपने परिचितों में शेर करिए और इस चैनल को सबस्क्राइब कर लीजिए